हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके चैनल DVS STUDY पे। आज की इस वीडियो में हम सभी लोग M I L paper guess question आपके सामने लेकर आया हूं और साथ में आंसर शीट भी उसका लेकर आया हूं कि आप उसका आंसर कितने शब्दों में कैसे लिखेंगे। साथ में इस, इस वीडियो में आपको ग्रामर का भी क्वेश्चन मिल जाएगा और साथ में जो क्वेश्चन आप लोग पढ़ते हैं पार्ट वन एम आई एल के लिए वह सारे क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे और जो क्वेश्चन मैं आपको दूंगा उनमें से कम से कम सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन निश्चित रूप से आपके एग्जाम में आएगी, निश्चित रूप से आएगी, आने की संभावना नहीं है बल्कि आएगी। यह कंफर्म कहा जा रहा है कि जैसे कि मैंने अभी तक चार से पाँच Guess Paper जारी किया था अपने तरफ से, वे सारे यूनिवर्सिटी के जो क्वेश्चन आए थे, एग्जाम हुआ था, वे सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में सेम टू सेम मैच किया है। इसी को मद्देनजर रखते हुए मैं कह सकता हूं कि एम आई एल पेपर का भी जो मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू हू मैच कर जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे कितने चौराहे उपन्यास में वर्णित बाबूजी का चरित्र चित्रण कहा जा रहा है लिखने के लिए, तो क्वेश्चन नंबर एक किया है और कितने चौराहे में से अथवा करके दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हो सकता है बाबूजी का चरित्र चित्रण करने के लिए बोला जाए, या दूसरा क्वेश्चन इसी में कहा जा सकता है कि हाफिज साहब का चरित्र चित्रण कीजिए, बाबूजी का न पूछकर हाफिज साहब का पूछा जाए, या हो सकता है हाफिज साहब का भी न पूछकर किसका पूछ जाए पूछा जाए तो कितने चौराहे उपन्यास का मुख्य उद्देश्य आपसे पूछा जाए कि आखिर इस उपन्यास का आखिर क्या मुख्य उद्देश्य क्या है, इसको आप समझाइए, लिखिए अपने शब्दों में, और कम से कम कितने शब्दों में लिखेंगे इसका उत्तर, तो यह एक क्वेश्चन बीस नंबर के होंगे, यानी कि कम से कम आप वहां पे देख लीजिएगा पंद्रह नंबर के होंगे तो कम से कम चार पेज, और बीस नंबर के होंगे तो कम से कम छः पेज, कम से कम पाँच से छः पेज आपको लिखना होगा। अगर पहला उपन्यास से एक क्वेश्चन अवश्य रूप से पूछा जाएगा, कितने चौराहे उपन्यास में से कम से कम एक क्वेश्चन आपके एग्जाम M I L part one में निश्चित रूप से आएगा। वह हो सकता है बाबूजी का चरित्र चित्रण पूछा जाए, हो सकता है हाफिज साहब का चरित्र चित्रण पूछा जाए, या हो सकता है उपन्यास से आप क्या समझते हैं, उसका उद्देश्य क्या है, इसका वर्णन कीजिए। आप लोग सोच रहे हो कि इसका पीडीएफ कैसे लेना होगा, तो मैं आपको बता दूं कि यह बिल्कुल पीडीएफ फ्री है। आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया जा रहा है उस नंबर पर आप कॉल करके या मुझे डायरेक्ट व्हाट्सअप कीजिए, मैं आपको फ्री में उपलब्ध करा दूंगा। बहुत सारे स्टूडेंटों को हिस्ट्री का, पॉलिटिकल साइंस का, इसी तरीके के तीन चार और सब्जेक्ट का फ्री में क्वेश्चन बैंक के साथ साथ गेस क्वेश्चन भी उपलब्ध कराया हूँ, बिल्कुल फ्री, नाम मात्र शुल्क भी नहीं लिया हूँ। जो पहले मैं आप सभी को बोला था कि मैं आपसे शुल्क लूंगा, आप सभी के गुजारिश पे उसको भी फ्री कर दिया हूँ और काफ़ी रिस्पांस आया। आप लोग बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार ऐसे छात्र हैं जो हिस्ट्री और पॉलिटिकल साइंस का ले चुके हैं और एम आई एल हिंदी का भी सौ नंबर का कम से कम अभी तक पचास से सौ स्टूडेंट ले चुके हैं और आप लोग अगले स्टूडेंट या अगले नंबर आप हो सकते हैं। तीन क्वेश्चन मैं आपको बता दिया हूँ, कितने चौराहे में से तीन में से कम से कम एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, अथवा करके लिखना होगा, एक क्वेश्चन का आंसर आप लिखेंगे। उसी प्रकार से नीचे देखेंगे तो तोड़ती पत्थर कविता का भावार्थ लिखिए। भावार्थ भी आपको तीन चैप्टर का नाम दिया जाएगा, तीन से चार चैप्टर का नाम दिया जाएगा, उनमें से एक चैप्टर पे आपको क्या लिखना होगा तो भावार्थ लिखना होगा। हो सकता है तोड़ती पत्थर कविता का भावार्थ लिखना हो, इसका आंसर भी आपको मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे आंसर देख रहे हैं ना, सेम यही आंसर आपको पीडीएफ रूप में मिल जाएगा और आप इसे प्रिंट करा कर भी अपने पॉकेट में रख सकते हैं। जैसे कि आपको पता है अभी तक आप लोग एग्जाम देकर आ रहे हैं तो आपका एग्जाम कैसे चल रहा है और व्हाट्सएप पे मैसेज के माध्यम से बता दीजिएगा कि पुष्प की अभिलाषा शीर्षक कविता का भी राष्ट्रीय भावना पर प्रकाश डालना हो सकता है। पुष्प की अभिलाषा पूछ सकता है, तोड़ती पत्थर पूछ सकता है, या हो सकता है और क्या पूछा जाए। पांच क्वेश्चन तो मैं यहाँ पे आपके सामने लेकर आ चुका हूँ। और छः नंबर क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कालिदास शीर्षक के कविता का भावार्थ भी आपसे पूछा जा सकता है, भाव स्पष्ट कीजिए। या सात नंबर में ये तीन क्वेश्चन में से कम से कम एक क्वेश्चन आपके सामने आएंगे। क्या तो तोड़ती पत्थर, पुष्प की अभिलाषा या कालिदास पे तीन में से एक क्वेश्चन आएंगे और पहले तीन में से एक आएंगे, यानी कि दो क्वेश्चन यहाँ से कंफर्म रूप से आएंगे। और कम से कम अगर पंद्रह नंबर के भी एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो पंद्रह दूना तीस हुआ, यानी कि तीस नंबर आपका यहाँ पे पूरा कंफर्म होता है। इसके बाद आगे बात की जाए तो एक क्वेश्चन और लिखना होगा, उसका सौंदर्य प्रस्तुत करना होगा, यानी कि सारांश लिखना होगा। ताज शीर्षक कविता का भाव सौंदर्य प्रस्तुत कीजिए, या ताजमहल जो आगरा में स्थित है उसी के बारे में कुछ यहाँ पे पंक्तियाँ आपके चैप्टर में भी लिखी गई। चैप्टर का नाम है ताज और किसने लिखा है तो सुमित्रा नंदन पंत जी के द्वारा यह चैप्टर लिखा गया है। ताज शीर्षक कविता का भाव सौंदर्य प्रस्तुत कीजिए। या आठ नंबर में आपसे पूछा जा सकता है बसंत आ गया का सारांश लिखिए, बसंत आ गया का सारांश लिखिए। या नौ नंबर में क्वेश्चन पूछेगा कि दुर्मुख खरगोश या बसंत आ गया या ताज, ये तीन चैप्टर में से कम से कम एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, यानी कि पंद्रह या पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस नंबर का आपका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। और जो दस दस नंबर के दो भावार्थ लिखने आएंगे वह भावार्थ में से मैं भी कुछ लेकर आया हूँ, लेकिन भावार्थ की संभावना काफ़ी कम है, जो आपके एग्जाम में आने की संभावना न के बराबर है। लेकिन यहाँ पे जो मैं आपके लिए व्याकरण लेकर आया हूँ, यह व्याकरण काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके हर एग्जाम में यह व्याकरण के क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। व्याकरण में लगभग तीन क्वेश्चन लेकर आया हूं और तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में अवश्य रूप से आ जाएंगे। ये सारे गेस क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे ध्यान से देख लीजिएगा, हो सके तो आप इसे प्रिंट भी करा के अपने साथ रख लीजिएगा। पहला है उपसर्ग और प्रत्यय के भेद को बताइए या सुधारण, इसका उदाहरण के साथ व्याख्या कीजिए, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। उपसर्ग और प्रत्यय के भेद को बतलाइए, कितने प्रकार के होते हैं, क्या है, संधि और समास को अंतर को समझा कर लिखिए या उदाहरण के साथ समझा कर लिखिए। दूसरा है किस चैप्टर से, तो व्याकरण भाग से। व्याकरण भाग से दो क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। और तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है कर्ता के नेह चिन्ह का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, उदाहरण के साथ इसे स्पष्ट कीजिए। कर्ता के नेह चिन्ह का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है, उदाहरण के साथ इसे स्पष्ट कीजिए। अभी तक उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, समास और कर्ता के निश्चित तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको ग्रामर के सेक्शन में मिल जाएंगे और कम से कम पाँच नंबर के यह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अन्यथा हो सकता है किसी किसी वर्ष या अंतर आपको दस नंबर के भी पूछे जाते हैं। अगर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हुआ तो यह दस नंबर का होगा, अगर उधर बीस नंबर का हुआ तो ये पाँच नंबर का होगा। आप देख लीजिएगा कि आपके शिफ्ट में किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। और यहाँ पे आगे बात की जाए, अब भावार्थ की बात की जाए तो भावार्थ में आपके सामने कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और मैं कम ही भावार्थ लेकर आया हूँ। हो सकता है आपके एग्जाम में यह भावार्थ मैच कर भी जाए, हो सकता है न भी मैच करे। तो कम से कम जो मैं भावार्थ आपको चार भावार्थ दे रहा हूँ उसमें से संभावना है कि एक भावार्थ कम से कम आपके एग्जाम में आ जाएंगे। इस प्रकार मैं कह सकता हूँ कि आप इसे एक बार अवश्य रूप से पढ़ लीजिएगा। जैसे आप पढ़ लेंगे तो आपके एग्जाम में हो सकता है भावार्थ है तो उसमें से कुछ पॉइंटें आपको याद होगी तो आप उसे लिख पाएंगे, अन्यथा आप नहीं पढ़े रहेंगे भावार्थ को तो आपका दस नंबर तो ऐसे ही खिसक जाएगा। इसलिए कम से कम आप भावार्थ को एक बार अवश्य रूप से पढ़ लीजिएगा। पहला है श्याम तन भर बंधा यौवन बार बार प्रहार। अब किस चैप्टर से लिया गया है इसे आप पढ़िएगा तो आपको पता चल जाएगा कि तोड़ती पत्थर से यह लिया गया है। और इसके लेखक कौन है, तो निराला जी हैं। हम कौन थे क्या हो गए फिर भी अधूरा है नहीं, इसका भी भावार्थ आपको लिखने के लिए बोला जा सकता है। बसंत आता नहीं ले आया जाता है, जो चाहे जब चाहे अपने घर ले आ सकता है। यह तीसरा भावार्थ है। इसी प्रकार से एक भावार्थ और है, भूल गए हम जीवन का संदेश, नश्वर मृतकों के हैं मृतक के हैं निश्वर ईश्वर, मृतकों के हैं ईश्वर और नश्वरों के हैं मृतक। मतलब जो मर गए हैं उसके लिए तो मृतक ही उसका देखभाल कर सकते हैं, और जो जीवित है वे ईश्वर को यानी कि भगवान को, अल्लाह को अपना साक्ष्य मानकर वह काम करते हैं। इस प्रस्तुत पंक्ति के माध्यम से यही बताया गया। आप इसे जब पढ़िएगा तो आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे मैं आपके सामने सारे क्वेश्चन को लेकर आ चुका हूँ और ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको फ्री में मिल जाएगा। Nine one two three four two seven two eight five पे आप कॉल कर सकते हैं, अन्यथा व्हाट्सअप कीजिए, अन्यथा email I D help Anurag दो हज़ार उन्नीस at grade Gmail dot com पर आप मेल भी कीजिएगा। जैसे कि हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस के लिए मैं आप सभी को फ्री में गेस क्वेश्चन के साथ साथ पॉलिटिकल साइंस का क्वेश्चन बैंक भी उपलब्ध कराया था। या इसी प्रकार से आप सभी के लिए क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे एक बार अवश्य रूप से देख लीजिएगा। चलिए तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो के साथ। लेकिन अपने चैनल DVS STUDY पे एक वीडियो गिफ्ट के तौर पे आप सभी के लिए जारी किया जा रहा है, जो आप होम स्क्रीन पे भी जाकर देख सकते हैं। उस वीडियो को आप अवश्य रूप से देख लीजिएगा। DVS STUDY अब आपके एग्जाम के लिए किस प्रकार से हेल्प करेगी, ये सारी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मिल जाएगी उस वीडियो के माध्यम से। और जैसे ही आपका एग्जाम सत्ताईस अट्ठाईस को, अट्ठाईस मई को आपका एग्जाम समाप्त हो जाता है और तीस मई को ही एक वीडियो आएगी कि आपके किस सब्जेक्ट के माध्यम से कितना क्वेश्चन आपके एग्जाम में लड़ा था। मेरे द्वारा जो गेस किया गया था 80% क्वेश्चन मैच किया, 90% या 100%, वह गेस क्वेश्चन आपके लिए प्रूफ के तौर पे मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आऊँगा। उस वीडियो को भी आप लोग अवश्य रूप से देख लीजिएगा। चलिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और साथ में Telegram ग्रुप पे ज्वाइन नहीं किए हैं तो Telegram ग्रुप पे ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के स्टडी मटेरियल मैं अपने Telegram ग्रुप पे आप सभी के लिए शेयर करता रहता हूँ। चलिए तो आज के लिए इतना ही था, फिर मिलेंगे कल किसी न्यू टॉपिक के साथ। Thanks for watching this video, bye bye, जय हिंद, जय भारत।